हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, एक वस्तु को आठ हजार पाँच सौ उनासी में बेचने पर अर्जित लाभ वस्तु को तिरसठ सौ इकतालीस में बेचने के बाद हुए नुकसान के समान है, तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो यानी कि इसने क्या दे रखा है दोस्तों, लाभ और हानि बराबर दे रखे है। तो जब भी हमारे पास कंसेप्ट है दोस्तों लाभ और हानि बराबर दे रखा है, चाहे वो प्रतिशत में हो चाहे वो रुपए में हो, तो हम क्या क्रय मूल्य कैसे निकालते हैं? तो सीपी निकालते हैं दोस्तों, क्रय मूल्य यानी कि विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य वन प्लस में विक्रय मूल्य टू बटे में दो। तो यहाँ पर क्या है, विक्रय मूल्य एक तो है आठ हजार पाँच सौ उनासी प्लस में विक्रय मूल्य दो है तिरसठ सौ इकतालीस बटे में हम दो करेंगे दोस्तों। तो इनका टोटल कितना आएगा दोस्तों, इनका टोटल आएगा एक चार नौ दो जीरो, यानी चौदह हजार नौ सौ बीस बटे में दो करेंगे, इसको कट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, क्रय मूल्य आ जाएगा। सात दूनी चौदह, दो चौके आठ, दो छिक बारह जीरो, यानी कि सात हजार चार सौ साठ क्या आ गया हमारे पास, क्रय मूल्य आ गया दोस्तों। तो क्रय मूल्य आ गया हमारे पास, सीपी दे रख आ गया हमारे पास सात हजार चार सौ साठ, और एसपी कितना है, एसपी इतने में बेचा, लाभ प्रतिशत निकालना तो दोस्तों हमें, तो ये हो जाएगा आठ हजार पाँच सौ उनासी। तो अब हम क्या करेंगे, इनका डिफरेंस लेंगे, इतने में खरीदा और इतने में बेचा, तो डिफरेंस लेंगे। तो डिफरेंस लेने के बाद हमारे पास क्या आएगा, ये आएगा नौ, यानी कि एक, एक हजार एक सौ उन्नीस क्या आया हमारे पास, डिफरेंस आया। ये क्या है दोस्तों, ये लाभ आया, यानी कि इतने में खरीद कर इतने में बेच दी, तो अंतर क्या है हमारा, लाभ आया। अब इसने पूछा लाभ प्रतिशत क्या है, तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो लाभ प्रतिशत के लिए लिखेंगे लाभ बटे में क्रय मूल्य यानी कि सीपी, क्योंकि इस पे लाभ हुआ है, प्रतिशत के लिए सौ लगा देंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे हम, एक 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 नौ बटे में सात चार छह जीरो गुणा में सौ। तो इसको हम सॉल्व करेंगे दोस्तों, जीरो से जीरो कट हो गई, दो पंजे दस, दो से कट करेंगे हम इसको, दो छिक दो तीय छः, दो सत्ते चौदह, दो तीय छः, तो तीन सौ तिहत्तर तीय एक हज़ार एक सौ उन्नीस। तो ऊपर क्या बचा हमारे पास? तीन और पाँच, यानी कि लाभ प्रतिशत कितना आ गया दोस्तों? तीन गुणा में पाँच, पंद्रह प्रतिशत का क्या हो उसको लाभ हुआ। यही क्या हमारा answer, option number A is right. उम्मीद है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।